ये है guys Fire-Boltt Talk 2 Pro Ultra Metal Edition, एक बजट में Luxury smart watch और काफी दिनों से मैं इसे यूज कर रहा हूं और अपना रिव्यू और इसके अनबॉक्सिंग करके आपको दिखा दूंगा कि किस तरह की ये smart watch है। प्राइस की बात करें गाइस तो 89% ऑफ पर मिल रही है 1699 और मुझे भी इसी प्राइस में मिली थी ये। इसमें कलर ऑप्शन भी मिल जाते हैं, ये गोल्ड में आप देख सकते हो, सिल्वर में आप देख सकते हो, ब्लैक में आप देख सकते हो। हमारे पास है ब्लैक कलर की। तो गाइस ये आ गया बॉक्स हमारा Fire-Boltt metal edition Talk 2 Pro Ultra. इसमें 1.39 इंच की स्क्रीन देके रखी है और ये एक एच डी नॉर्मल डिस्प्ले है। बाकी फीचर्स भर भर के देके रखे हैं इसमें, जैसे Bluetooth Calling हो गया, एस पी ओ टू सेंसर हो गया, स्लीप मॉनिटर हो गया, कैमरा कंट्रोल हो गया, वेदर अपडेट, ये सब कुछ है, मतलब जो हमें बेसिक फीचर चाहिए होते हैं। आईओएस कनेक्टिविटी मिल जाती है, एंड्रॉइड कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। बॉक्स के ऊपर प्राइस फोर्टीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन है। चलिए अनबॉक्स करते हैं गाइस, मैंने फिर से पैक किया था इसे। तो गाइस अनबॉक्स करते हैं, वन टू थ्री। ये रहे गाइस हमारी smart watch और ये जो मेटल का स्ट्रैप है ये भी पैक हुआ आता है, मैंने तो अनबॉक्स कर दिया था ऑलरेडी। और बाकी बॉक्स के अंदर दिखा देता हूँ और क्या मिलता है। वन ईयर की वारंटी मिलती है, तो एक वारंटी कार्ड है और कुछ आपको कूपन्स मिल जाएंगे, स्पॉटिफाई हो गया, म्यूजिक वगैरह ये सब कुछ। और लास्ट में यूजर मैनुअल आ गया। और बॉक्स के अंदर हमें मिलती है चार्जिंग केबल जो कि ये रहेगी मैग्नेट वाली, कुछ इस तरह की। और एक टूल दे के रखा है, ये टूल काम में आता है इस मेटल स्ट्रैप का साइज छोटा बड़ा करने के लिए, जैसे कि मैंने भी किया है। तो गाइस ये आ गई हमारी smart watch, Round dial में है, 1.39 इंच की लार्ज एच डी डिस्प्ले है और जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो ठीक ठाक दे के रखी है। और बाकी यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी है ना ओवरऑल वॉच की, वो बहुत नेक्स्ट लेवल है। यहाँ पर Stainless स्टील का इन्होंने यूज किया और बहुत ज्यादा प्रीमियम लग रहा है, यहाँ से आपको पता लग जाएगा, काफी प्रीमियम दिखती है ये। और यहाँ पर इसका लॉक सिस्टम जो दे के रखा है वो कुछ इस तरह का लॉक सिस्टम दे के रखा है और काफी बढ़िया है ये, अच्छा भी लगता है देखने में। और यहाँ पर ओवरऑल लुक आप देख सकते हो किस तरह के दे के रखी है। और बैक साइड में आ जाते हैं इसके सेंसर, जो कि आपके हार्ट रेट मॉनिटरिंग और S P O two sensor ये सभी वर्क करते हैं। और राइट साइड में मिलता है एक क्राउन बटन, लेकिन ये एक वर्किंग क्राउन बटन नहीं है, ये नॉर्मल क्राउन बटन है। और साथ में एक और बटन दे के रखा है जो कि आपका रहेगा एक्शन मोड, जिस तरह से हमें एप्पल वॉच में मिलता है स्पोर्ट्स मोड ऑन करने के लिए। और स्मूथनेस आप देख सकते हो काफी स्मूथ है, यहाँ पर टच रिस्पॉन्स काफी बढ़िया है। यहाँ से आप अपने फिटनेस के लिए एक्टिविटीज ऑन कर सकते हो और जो रिजल्ट है वो भी ठीक ठाक मुझे लगे, क्योंकि मैंने इसे जिम में भी यूज किया था, तो हाँ रिस्पॉन्स अच्छा है इसका। और यहाँ पर अगर मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो वॉच फेसेस आपको काफी सारे मिल जाते हैं, बढ़िया बढ़िया। और जो ब्लैक कलर के वॉच फेसेस है ना वो ज्यादा बढ़िया लगते हैं इस वॉच के ऊपर, ये आप देख सकते हो काफी प्रीमियम लग रही है। और यहाँ पर इसके डिजाइन में आप देखोगे ना, फिजिकल डिजाइन में यहाँ पर मिनट्स भी लिखे हुए हैं, जैसे 20, 25, 30, 35, और ये काफी कूल लगता है क्लासिक लुक देने के लिए। और साइड फ्रेम आप देखोगे तो ये भी Stainless स्टील के काफी सॉलिड है। और यहाँ पर स्पीकर मिल जाता है और यहाँ पर माइक मिल जाता है। और एक बार मैं हाथ में पहन के दिखा देता हूँ आपको, फिर उसके बाद मैं फीचर्स और बाकी की चीजें भी आपको बताता हूँ किस तरह की वॉच है ये। तो देखो गाइस, पहन लिया मैंने हाथ में, काफी कूल लग रही है और कंफर्ट भी बढ़िया है इसका। ये Stainless स्टील, ये आ गया हमारी वॉच। और इसमें रेज टू वेक वाला फीचर भी दे के रखा है, तो जैसे मैं डाउन करूंगा और वॉच को अप करूंगा और काफी फास्ट रिस्पॉन्स है और ये फास्ट चाहिए होता है मुझे पर्सनली। अभी गाइस आपको इस वॉच के फीचर्स बताता हूँ और किस तरह से वर्क करते हैं, लेकिन उससे पहले इसका जो रिव्यू है वो थोड़ा सा और अच्छे तरीके से आपको बताने के लिए, देखो मैंने तो इसे पर्सनली काफी दिनों से यूज किया है और मेरी टीम के मेंबर में निखिल है, उसने भी इसे यूज किया है, तो उसका क्या रिव्यू है इसके साथ में वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर कर देगा आपके साथ, ताकि आपके लिए और ईजी हो जाए कि आपके लिए ये वॉच सही है या फिर नहीं।
तो देखो गाइस, अगर मैं अपना ओपिनियन शेयर करूं, एक तो ये राउंड डायल में आती है और ऊपर से स्टेनलेस स्टील मिल जाता है, तो भाई प्रीमियमनेस तो है। और जब मैं कभी फॉर्मल्स डालता हूँ, पार्टी में जाता हूँ, तो मुझे इस तरह की वॉच बेयर करना अच्छा लगता है। तो जिस प्राइस पे ये मिल रही है उस हिसाब से इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन तो काफी अच्छा है। इसमें मुझे सिर्फ एक कमी लगती है, वो है इसकी डिस्प्ले की। इसमें अगर एच डी की जगह एमोलेड या फिर फुल एच डी मिल जाता तो भाई मजा आ जाता।
अब गाइस मैं आपको इसके फीचर्स, यूआई और बैटरी बैकअप बता देता हूं, फिर लास्ट में कंक्लूजन की बात करें कि लेने लायक है भी या फिर नहीं। सबसे पहले यूआई की बात करें, जो हमें टिपिकल Fire-Boltt की यूआई मिलती है ना, उसी तरह की यूआई है। अगर आप स्क्रॉल डाउन करते हो ना तो यहाँ पर सेटिंग्स आ जाती है और यहाँ से ब्राइटनेस कंट्रोल आ जाता है और डिस्प्ले काफी ब्राइट है। ब्राइटनेस का आइडिया आपको यहाँ पर लग जाएगा क्योंकि बिल्कुल लाइट के पास लेकर आया हूँ, उसके बावजूद भी यहाँ पर ठीक ठाक दिखाई दे रहा है, तो आउटडोर में दिक्कत नहीं होती है। बाकी यहाँ से वाइब्रेशन ऑन ऑफ, टॉर्च और बैटरी सेविंग मोड है जिससे वाइब्रेशन और ब्राइटनेस ड्रॉप हो जाती है। और कॉलिंग के लिए आप ऑन ऑफ करना चाहते हो तो यहाँ से डायरेक्ट आप कॉलिंग ऑन ऑफ कर सकते हो। मीडिया ऑडियो यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो और ये काफी सही होता है जिसमें मीडिया ऑन ऑफ करने का फीचर हो, क्योंकि इस वॉच में स्पीकर भी देके रखा है तो आप डायरेक्ट आउटपुट आप वॉच से भी ले सकते हो। और ऊपर की तरफ हमें बैटरी परसेंटेज भी दिख जाता है और डे टाइम ये सब कुछ। और लेफ्ट स्वाइप करते हो तो यहाँ पर आपकी एप्स आ गई सारी की सारी, थोड़ी बहुत आपको यहाँ पर गेम्स भी मिल जाती है, यंग बर्ड हो गया और ये 2048 ये गेम मिल जाती है। थोड़ा बहुत टाइम पास करना हो तो अच्छी खासी गेम्स हैं ये। और मैं सेटिंग्स भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर स्टॉप वॉच का ऑप्शन मिल जाती है, अलार्म के ऑप्शन मिल जाती है, टाइमर मिल जाता है आपको। और मेन्यू व्यू में आपको तीन मेन्यू व्यू मिल जाते हैं जिसमें जो भी आपको पसंद आता है ना वो आप रख सकते हो। लिस्ट भी काफी बढ़िया रहता है। और फिर ब्राइटनेस आ गया, फिर वाइब्रेशन ऑन ऑफ और रिंगिंग ऑन ऑफ कॉलिंग के लिए थिएटर मोड ऑन ऑफ करना है, रीसेट करनी है, पावर ऑन ऑफ और अबाउट, और यहाँ से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो फोन के साथ कनेक्ट करने के लिए। और ये आ गई गाइस इसकी ऐप डाफिट करके जो ऐप है उससे ये कंट्रोल होती है। और यहाँ पर आपको बहुत सारे वॉच फेसेस भी मिल जाएंगे अगर आपने एक्स्ट्रा डाउनलोड करने हैं। राउंड डायल में काफी बढ़िया बढ़िया, मतलब आप बोर नहीं होने वाले हो वॉच से। नोटिफिकेशंस वगैरह कंट्रोल आपको यहाँ पर ही मिल जाता है, मतलब फुली कस्टमाइज है ये वॉच। फाइंड डिवाइस के ऑप्शन भी है और ये वॉच इस तरह से आवाज़ करने लग जाती है। बाकी अपडेट्स भी यहाँ पर आपको मिलते रहेंगे। और फिटनेस के लिए आप अपना गोल सेट करके रख सकते हो। तो जो भी बेसिक फीचर्स चाहिए होते हैं ना वो आपको सारे के सारे यहाँ पर मिल जाएंगे। बाकी सेटिंग्स के अंदर आप टाइम फॉर्मेट हो गया ये सब कुछ ऑन कर सकते हो। और ऑटो लॉक का आप टाइमर इंक्रीज कर सकते हो, जिससे यहाँ पर थर्टी सेकेंड भी आप रख सकते हो। बट फिर उससे ये होता है कि बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम हो जाता है। बैटरी सेविंग मोड यहाँ पर मिल जाता है आपको, वेदर अपडेट आपको मिल जाती है, हेल्थ के रिलेटेड आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन मिल जाती है। हार्ट रेट अलर्ट आपने ऑन करना है, जैसे 195 के ऊपर हार्ट रेट जाता है आपको अलर्ट आ जाएगा। ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। फिटनेस का भी यहाँ पर काफी ध्यान रखा है। Full day heart rate monitoring भी आपको मिल जाती है। तो हाँ, ओवरऑल सारे के सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। और जो टच रिस्पॉन्स है ना वो मुझे काफी बढ़िया लगा और रिफ्लेक्शन भी काफी कम है इसके डिस्प्ले में, ये भी मुझे काफी सही बात लगी थी। इसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी है, जिसके रिजल्ट गाइस इस रेंज के smart watch के हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होते, बट हाँ थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग जाता है। हार्ट रेट के साथ में और भी काफी बढ़िया बढ़िया फीचर्स है, ब्लड प्रेशर आप मेजर कर सकते हो, एसपीओ सेंसर भी है यहाँ पर, और एआई वॉइस असिस्टेंट भी है जिससे आप गूगल और सीरी को कंट्रोल कर सकते हो। मैसेजेस आपके सारी नोटिफिकेशन यहाँ पर आ जाएंगी और बेहतर अपडेट्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी, कैमरा कंट्रोल मिल जाएगा, म्यूजिक कंट्रोल आपको मिल जाता है, फोन कॉल के ऑप्शन है यहाँ पर, रिसेंट कॉल्स, डायल और कॉन्टैक्ट नंबर आप फेवरेट ऐड करके रख सकते हो अपने इस वॉच के अंदर। ब्रीथिंग के लिए आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, मेडिटेशन के लिए बेसिकली ये काम में आता है। गेम्स मैंने बता दिया, फ्लैश लाइट और ये सारी ऑप्शन आपको इस वॉच के अंदर मिलती है। अब गाइस बैटरी बैकअप की बात कर लेते हैं। बैटरी भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो इसमें 200 हंड्रेड का बैटरी पैक देके रखा है, 20 डेज का स्टैंड बाय टाइम मिल जाता है। और मैंने जब इसे यूज किया तो मैं कॉलिंग फीचर ऑन करके इसे यूज कर रहा था, तो चार से पांच दिन का बैटरी बैकअप इस वॉच ने मुझे निकाल के दिया। और अगर आप कॉलिंग फीचर बंद कर देते हो तो सिक्स टू सेवन डेज आराम से निकाल के दे सकती है। तो हाँ ठीक लगा मुझे इसका बैटरी बैकअप, बस मुझे भी इसकी डिस्प्ले क्वालिटी है ना वो थोड़ी सी कम लगी, मतलब जिस प्राइस में मिल रही है यहाँ पर फुल एच डी प्लस दे देते तो बढ़िया रहता, बट हाँ एंटी ग्लेयर डिस्प्ले, रिफ्लेक्शन नहीं आता है और उसके साथ में टच रिस्पॉन्स बढ़िया है। अब गाइस कॉल क्वालिटी भी आपको सुना देता हूँ। तो अभी कॉल आ गया, उठाते हैं इसे। हेलो आशु, क्या हाल है?
बढ़िया भाई आप बताओ।
हम भी बढ़िया। अच्छा मैं एक वॉच रिव्यू कर रहा था, ये बता मेरी आवाज़ कैसी आ रही है तेरे को?
एक तो भाई एको आ रहा है और तो दूर से आ रही है आवाज़।
अच्छा एको आ रहा है और थोड़ी दूर से आ रही है, ठीक है ठीक है।
जैसे आप हाँ, जैसे आप दूसरी मंजिल से बात कर रहे हो।
जैसे मैं दूसरी मंजिल से बात कर रहा हूँ, मुझे तो तेरी आवाज़ बिल्कुल क्लियर सुनाई दे रही है ना, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ जी क्योंकि भाई मेरे पास आईफोन है।
हाँ तेरे पास आईफोन है, चल ठीक है फिर रखता हूँ। स्पीकर आउटपुट भी आपको सुना देता हूँ गाइस कैसी है इस वॉच की। तो गाइस स्पीकर की आउटपुट तो बढ़िया है वॉच के हिसाब से, माइक की आउटपुट थोड़ी सी डिसेंट है। तो गाइस अब बात करते हैं कंक्लूजन की। देखो अंडर 2000 ये smart watch मिल रही है, इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। काफी प्रीमियम वॉच है, अगर आप कैजुअल और फॉर्मल क्लोथ ज्यादा पहनते हो तो भाई बढ़िया है, और पार्टी में जाना है उस टाइम भी काफी बढ़िया है, एक प्रीमियम फील देगी और देखने में भी काफी बढ़िया है, बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है। बस दो जगह पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, एक है थोड़ी सा डिस्प्ले क्वालिटी को लेकर, बट जिस प्राइस में है आजकल काफी सारे स्मार्ट वॉचेस हैं जो कि एमोलेड डिस्प्ले दे रही है, बट इस तरह का फिर आपको स्टेनलेस स्टील वाला स्ट्रैप नहीं मिलेगा, ये है। और बाकी कॉल क्वालिटी भी थोड़ी सी और अच्छी होती है, माइक थोड़े और बेटर होते तो और भी अच्छी बात होती, बट हाँ स्पीकर की आउटपुट बढ़िया है। बाकी ओवरऑल जो वॉच है वो बढ़िया है, आप जा सकते हो इस वॉच की तरफ, लिंक मैंने दे दिया नीचे डिस्क्रिप्शन में। ये थी हमारी आज की वीडियो, आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब मैं मिलता हूं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। Love you all guys, take care and bye bye.